Everyone, welcome on grasping Python. Number system for computer के पार्ट टू भाग में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Number System कन्वर्जन के Group B टाइप के कन्वर्जन्स की। ऑलरेडी हम क्लास के अंदर डिस्कस कर चुके हैं पार्ट वन के अंदर, जिसके अंदर Number System कन्वर्जन की हमने बात की थी। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने चार Number System पढ़े थे, binary number system, octal number system, decimal number system और हेक्साडेसिमल सिस्टम। हम इन चारों Number Systems को आपस में कन्वर्ट करते हैं तो हमारे पास टोटल ट्वेल्व कन्वर्जन आते हैं। थ्री कन्वर्जन यहाँ से आते हैं हमारे पास, थ्री कन्वर्जन यहाँ से आते हैं, थ्री कन्वर्जन यहाँ से आते हैं और थ्री कन्वर्जन यहाँ से आते हैं। तो ये टोटल हमारे पास ट्वेल्व कन्वर्जन्स होते हैं। इन ट्वेल्व कन्वर्जन्स को समझने के लिए हमने क्या किया था, तीन ग्रुप्स में डिवाइड किया था। अगर आपने हमारा लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिए। Group A, सेकंड आपने डिवाइड किया था Group B और थर्ड हम डिवाइड किए थे Group C के अंदर। Now group A हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पार्ट वन के अंदर, जिसके अंदर हमने बात की थी कि अगर कोई भी Number System आपका Decimal Number System में है और उसको अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हैं Binary के अंदर या फिर Octal के अंदर या फिर हेक्साडेसिमल के अंदर, इनके लिए हमने एक मेथड यूज किया था। तो आप हमारा पार्ट वन देखिए, उसके अंदर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी अवेलेबल है। आज हम बात करेंगे Group B की। Group B के अंदर जो कन्वर्जेंस की हम बात करेंगे, Binary से डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, Octal से डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे या फिर हेक्साडेसिमल से डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। कहने का मतलब ये है कि पार्ट वन के अंदर हमने क्या किया था, डेसिमल से Number System को हमने कन्वर्ट किया था Binary के अंदर, Octal के अंदर एंड हेक्साडेसिमल के अंदर। तो पार्ट बी आपका रिवर्स कन्वर्जन होगा इसके अंदर। तो यहाँ पे देखिए, अगर बेस टू, एट, सिक्सटीन से बेस टेन में कन्वर्ट करना है तो वही दो चीजें आएगी, इंटीजर पोर्शन भी हो सकता है Number System के अंदर और फ्रैक्शनल पोर्शन भी हो सकता है। इन तीनों कन्वर्जन्स के लिए हम एक ही मेथड यूज करेंगे, इसलिए हमने इन सबको एक ही ग्रुप के अंदर डाला है, Group B. तो the process of converting binary, octal and hexadecimal to decimal is quite simple. The process start from multiplying the digits of binary, octal, hexadecimal number system with its corresponding positional weight. अब यहाँ पे पोजिशनल वेट्स क्या होते हैं ये आप लोग बहुत अच्छे से समझते हैं, नहीं समझते तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम समझें, हमारा अगर कोई भी Number System है तो यहाँ पे ये डिजिट डिनोट करते हैं D zero, D one, D two up to D N minus one, ये हमारे इंटीजर पोर्शन के लिए डिनोट कर रहे हैं और यहाँ पे माइनस वन माइनस टू ये आपके फ्रैक्शनल पोर्शन के लिए डिनोट कर रहे हैं। और बेस आपका टू हो सकता है, एट हो सकता है, सिक्सटीन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है और उसको कन्वर्ट करना है बेस टेन के अंदर। तो यहाँ पे देखिए डिजिट हमारा पता चल जाएगा, बेस हमें पता है, तो हमें क्या करना है, करस्पॉन्डिंग वेट्स के अंदर डी जीरो को बी जीरो से मल्टीप्लाई करना है, डी माइनस डी वन को बी वन से मल्टीप्लाई करना है, डी टू को डी बी माइनस मतलब बेस माइनस सॉरी बेस टू से मल्टीप्लाई करना है और डी एन माइनस वन को बेस की पावर एन माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई करना है और फ्रैक्शनल पोर्शन आपका माइनस वन से शुरू होगा, तो जो डिजिट्स आपकी माइनस वन होगी पोजीशन पे पोजीशन, उसको हम बेस की पावर माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसको समझिए क्या होता है। सपोज कर लीजिए आपका कोई Number System है, ये one zero one point one zero ये हमारा कोई नंबर है और इसका बेस टू है। तो इस केस के अंदर ये जो डिजिट होगी ना, ये आपकी होगी डी जीरो और ये जो डिजिट होगी इसकी पोजीशन होगी डी वन और ये जो डिजिट होगी इसकी पोजीशन होगी डी टू। सिमिलरली इसकी पोजीशन की अगर हम बात करें तो डी माइनस वन और इसकी पोजीशन की बात करें तो डी माइनस टू, राइट। अब यहाँ पे बेस आपका टू है, सिमिलरली बेस एट भी हो सकता है, बेस आपका सिक्सटीन भी हो सकता है, उससे आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई। एग्जाम्पल के तौर पर भी हम समझेंगे। तो finding the equivalent decimal number of one zero one zero base two. अब यहाँ पे देखिए वन जीरो वन जीरो और इसका बेस टू है, इसका इक्विवेलेंट नंबर फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, इस नंबर को इस तरीके से लिख दिया। अब यहाँ पे पहला आपका ये आपका डी जीरो है, ये आपका डी वन है, ये आपका डी टू है, ये आपका डी थ्री है, ठीक है। और इसको आपको मल्टीप्लाई करना है क्योंकि Binary से कन्वर्ट करना है तो टू से। तो यहाँ पे देखिए जीरो मल्टीप्लाई बाई टू की पावर जीरो, फिर यहाँ पे वन मल्टीप्लाई बाई वन की टू की power one, zero multiply by two की power two, one multiply by two की पावर थ्री। तो ये देखिए प्लेस वैल्यू होती है टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, इस तरीके से चलेगी ये इंटीजर पोर्शन के लिए। फ्रैक्शनल पोर्शन के लिए वैल्यू चली जाएगी नेगेटिव में टू की पावर माइनस वन, टू की पावर माइनस टू, टू की पावर माइनस थ्री, इस तरीके से अभी और एग्जाम्पल में हम डिस्कस करेंगे। फिर यहाँ पे इन डिजिट्स के साथ इनको कन्वर्ट कर दिया। कन्वर्ट करने के बाद जो रिजल्ट आया वो कैलकुलेट हो गया और उसको क्या कर दिया, कन्वर्ट करने के बाद ये नंबर आपका आ गया, इसका बेस क्या हो जाएगा, Decimal Number System. अब यहाँ पे देखिए इसने क्या किया, ये Number System हमारा दे रखा है। नेक्स्ट एग्जांपल, इसको कन्वर्ट करना है टू के अंदर। तो इसमें ये वाला पोर्शन आपका इंटीजर पोर्शन है, ये आपका फ्रैक्शनल पोर्शन है, तो ये आपका डी जीरो हो जाएगा, ये आपका D one, D two, D three, D four, D five, D six और डी सेवन। तो टू की पावर, ये जो पहले डिजिट होगी ये टू की पावर जीरो, ये टू की पावर वन से मल्टीप्लाई, ये टू की पावर टू से, ये टू की पावर थ्री से, ये टू की पावर फोर से, ये टू की पावर फाइव से, ये टू की पावर सिक्स से और ये टू की पावर सेवन से। सिमिलरली ये आपका जीरो पॉइंट है फ्रैक्शनल पार्ट, तो ये आपका D minus one, D minus two, D minus three और डी माइनस फोर। तो ये देखिए पहली डिजिट टू की पावर माइनस वन से मल्टीप्लाई होगी, ये माइनस टू से मल्टीप्लाई हो रही है, माइनस थ्री से और ये माइनस फोर से। इनको मल्टीप्लाई करने के बाद रिजल्ट आपका ये आ गया और इधर इनका सम करने के बाद रिजल्ट जो भी आएगा वो आप लिख देंगे। इसी तरीके से इसको आप वो कर लीजिए, जैसे यहाँ पे आपका वन वन जीरो वन है, पॉइंट आपका वन जीरो वन है, तो अगर इसको कन्वर्ट करना है तो देखिए ये टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री और ये टू की पावर माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री। अब यहाँ पे देखिए ये डिजिट तो जीरो हो जाएगा रिजल्ट इसका, इधर इसका जीरो हो जाएगा। अब यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, वन इंटू टू की पावर जीरो आपका क्या हो जाएगा वन, ये हो जाएगा वन इंटू टू की पावर टू मतलब फोर, और ये हो जाएगा वन इंटू एट, तो ये आपका एट फोर और वन, इनका सम कैलकुलेट कर लीजिए तो ये तो थर्टीन आ गया। इधर अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा टू की पावर वन से मल्टीप्लाई कर रहे हो वन बाई टू प्लस ये आपका हो जाएगा वन बाई, यहाँ पे आपको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा एट, तो ये पॉइंट फाइव आ जाएगा और ये पॉइंट आपका टू आ जाएगा। तो इस तरीके से पॉइंट वन टू आ जाएगा, तो रिजल्ट आपका आ जाएगा। इसी तरीके से आपको कोई भी Number System कन्वर्ट करना है, जैसे एक एग्जाम्पल ये दे रखा है तो इसको भी कन्वर्ट कर रखा है। दूसरा एग्जाम्पल में अगर इसको यहाँ पे देखिए टू, ये आपका डी जीरो हो जाएगा, D one two three four, तो यहाँ पे देखिए टू की पावर फोर, टू की पावर थ्री के साथ, टू की पावर टू, टू की पावर वन और टू की पावर जीरो। इस तरीके से इसको सॉल्व कर लिया, जो रिजल्ट आया वो आपका रिजल्ट इस तरीके से आ जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगर Number System के Octal to Decimal की हम बात करें तो डेसिमल पॉइंट्स आपके इस तरीके से आएंगे। इसकी जो Octal पॉइंट के बाद ये डेसिमल प्लेस वैल्यू होगी, Octal प्लेस वैल्यू होगी एट की पावर जीरो, एट की पावर वन, एट की पावर टू और एट की पावर थ्री। फ्रैक्शनल पोर्शन के लिए जो वैल्यू होगी वो एट की power minus one, minus two, minus three. अब इसको कन्वर्ट करना है वन फोर थ्री। इसको अगर हम यहाँ पे देखिए ये तो एक्सप्लेन कर रखा है, अगर मैं इसको समझाऊँ वन फोर थ्री बेस आपका एट है, इसको कन्वर्ट करना है आपको बेस टेन के अंदर, तो ये आपका डिजिट हो गया डी जीरो, ये आपका हो गया डी वन और ये आपका हो गया डी टू। तो यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई बाई एट की पावर जीरो, तो यही लिखा हमने, फिर plus four multiply by eight की power one plus one multiply by eight की पावर टू, तो ये आपका सिक्सटी फोर आ जाएगा, ये आपका थर्टी टू आ जाएगा और ये आपका आ जाएगा थ्री। तो रिजल्ट आ गया आपका नाइन्टी नाइन, इसका बेस क्या आ जाएगा आपका टेन, राइट। अब आप इसको कन्वर्ट करके रिवर्स में आंसर भी चेक कर सकते हैं। आप इसको डिवाइड कर दीजिए, जैसे टेन से आप क्या कर सकते हैं, एक Octal में कन्वर्ट करिए तो एट से डिवाइड करिए, डिवाइड करेंगे तो आप इसको क्या कर सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं। आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पे consider the octal number system three four five three five four point four two into its consequent decimal number system. तो देखिए क्या हो जाएगा, एट की पावर जीरो के साथ होगा ये, एट की पावर वन के साथ होगा और ये एट की पावर टू के साथ। तो इसने इस तरीके से यहाँ पे लिख दिया। देन इसके बाद फ्रैक्शनल पोर्शन के लिए लिख रहा है तो फ्रैक्शनल पोर्शन के लिए ये एट की पावर वन होगा, ये एट की पावर टू होगा। तो यहाँ पे फोर इंटू एट की पावर वन और टू इंटू एट की पावर माइनस टू। रिजल्ट इसका ये आया, रिजल्ट इसका ये आया, इन दोनों का क्या कर दिया, एक साथ लिख दिया। तो ये Decimal Number System हो गया। आप इस तरीके से भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें हेक्साडेसिमल से कन्वर्ट करना है, तो देखिए हेक्साडेसिमल में हमारा नंबर दे रखा है ए वन ए और बेस आपका सिक्सटीन दे रखा है। इसको अगर टेन में कन्वर्ट करना है Decimal Number System के अंदर, तो यहाँ पे देखिए इस टेन को इंडिपेंडेंट यूनिट की रखेंगे, ए को ए, मतलब टेन जो वैल्यू है, तो टेन मल्टीप्लाई बाय ये आपका डी वन जीरो होगा और ये आपका क्या हो जाएगा डी वन, तो डी जीरो मतलब टेन मल्टीप्लाई बाय सिक्सटीन की power zero, one multiply by sixteen की पावर वन, और इन दोनों का क्या कर दिया आपने सम, तो इस तरीके से ये आपका रिजल्ट आ जाएगा। सेकंड, अगर hexadecimal number system one A B है तो देखिए ये आपका डी जीरो होगा, ये आपका डी वन होगा और ये आपका क्या होगा डी टू। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं यहाँ पे बी को पहले पुट कर देंगे वन वन, फिर इसको आप वन जीरो पुट कर देंगे, फिर वन, तो नंबर बनता है आपका वन वन जीरो और वन वन, फिर इसको D one D two D three D four D five ऐसे करना है, तो वो करना आपका गलत होगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पे बी आपकी इंडिपेंडेंट लिटरल है, आपका इंडिपेंडेंट डिजिट है, कह सकते हैं करेक्टर है। तो अब 11 को आप 16 की पावर जीरो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, 10 को 16 की पावर वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और फिर वन को आप क्या करेंगे 16 की पावर टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। अब 16 की पावर टू टू फिफ्टी सिक्स आ जाएगा, टेन मल्टीप्लाई बाई सिक्सटीन ये आपका वन सिक्सटी आ जाएगा, इलेवन आपका ये रिजल्ट आ जाएगा, तो टू फोर्टी सेवन इसका रिजल्ट आ जाएगा। सिमिलरली नेक्स्ट एग्जाम्पल आपका ये है one five two A point two five. अब इसमें देखिए ये आपका डी जीरो होगा, ये आपका डी वन होगा, ये आपका टू होगा, ये थ्री होगा, बेस आपका सिक्सटीन है तो उससे मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे देखिए वन इंटू सिक्सटीन की power three, five into sixteen की पावर टू, टू इंटू सिक्सटीन की power one, a into sixteen की पावर जीरो प्लस अब ये आपका माइनस वन हो जाएगा, ये माइनस टू हो जाएगा, तो टू इंटू सिक्सटीन की power minus one, five into sixteen की पावर माइनस टू। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के बाद जो फाइनल रिजल्ट आ रहा है वो आपका हो जाएगा Decimal Number System, ठीक है, तो इसका बेस हो जाएगा टेन। तो ये हम लोगों ने डिस्कस किया Group B का कन्वर्जन। Group B कन्वर्जन के अंदर हमने तीन कन्वर्जन डिस्कस किए, जिसके अंदर बहुत बेसिक कन्वर्जन थे। कोई भी Number System है आपका, जो आपका कौन सा हो, सिक्सटीन हो, चाहे आपका बेस एट हो मतलब Octal हो, या फिर आपका Binary Number System हो, उसको अगर आप Decimal Number System में कन्वर्ट करते हैं तो उसके लिए आपने मल्टीप्लिकेशन वाला मेथड यूज किया और पोजिशनल वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। एक बार फिर मैं आपको बताना चाहूँगा, फर्स्ट स्क्रीन यहाँ पे आप देखिए ये पोजिशनल वैल्यू है डिजिट्स के साथ, तो इंटीजर पोर्शन के लिए इन्होंने सिग्मा आई जीरो से लेकर आई एन माइनस वन लिख दिया और फ्रैक्शनल पोर्शन के लिए माइनस वन से लेके माइनस एन तक डी आई बी आई लिख दिया। यहाँ पे डी आपका डिजिट्स को डिनोट करता है और बी आपका जिस बेस में बेस में Number System है उसको डिनोट करता है। इट में भी आपका टू हो सकता है अगर Binary से Octal में कन्वर्ट करोगे। अगर आप Octal से इसको डेसिमल में कन्वर्ट करोगे तो आपका बेस एट हो सकता है, और अगर आप इसको Hexadecimal से डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो बेस आपका क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं Group B के अंदर। और Group B के अंदर जो कन्वर्ट हुआ है, अब जैसे देखिए हमने ये कन्वर्ट कर दिया, इसका बेस टेन आ गया। अब इसको आप रिवर्स में चेक भी कर सकते हैं, क्योंकि अभी अभी Group A के अंदर हमने डिस्कस किया था डेसिमल से Binary के अंदर कन्वर्जन। अब Binary के अंदर अगर हम इसको कन्वर्ट करते हैं तो देखिए किस तरीके से हम कन्वर्ट करेंगे। टेन को कन्वर्ट करिए, अब ये इंटीजर ही पोर्शन है तो डिवाइड वाला मेथड होगा, टू से आप इसको डिवाइड करेंगे, फाइव टाइम जाएगा, रिमाइंडर आपका बच गया जीरो।
फिर अगेन फाइव को टू से डिवाइड करेंगे टू टाइम जाएगा, रिमाइंडर बच गया आपका वन। फिर टू को डिवाइड करेंगे तो वन टाइम जाएगा, रिमाइंडर बच गया आपका जीरो। अब आप यहाँ से इसको लिख दीजिए, एम एस भी आपका ये हो जाएगा और एल एस भी आपका ये हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका रिजल्ट आ जाएगा वन जीरो वन जीरो। यह आपका Binary Number System आ गया जो already one zero one zero binary number system था। तो Group A और Group B के अंदर आप क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट करके आप रिजल्ट भी चेक कर सकते हैं कि जो हमने किया है वो सही है या नहीं है। एक बार इसकी प्रैक्टिस आप लोग करिएगा तो आपको और क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से Group B के अंदर जो तीन कन्वर्जन हमने पढ़े उन तीनों का मेथड एक है, केवल आपका बेस चेंज होगा। अगर आप Binary से कन्वर्ट करेंगे तो बेस टू से मल्टीप्लाई करे, करना पड़ेगा, अगर आप Octal से कन्वर्ट करेंगे तो बेस एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और अगर आप Hexadecimal से कन्वर्ट करेंगे तो बेस सिक्सटीन से आपको क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्लियर हुआ ये कंसेप्ट? तो दोस्तों ये था Group B कन्वर्जन जिसके अंदर हमने तीन कन्वर्जन आप पढ़े। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए और, और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। थैंक यू, धन्यवाद फॉर वॉचिंग।